आदर्णय अभिभवगण, आदर्णय अध्यपगण, पिरिया चात्र चात्रों, कुछ दिन पहले हमारे देश के सुचिक पुधान्मन की सिरी नरिंद मोधी जी ने बर्तमान प्रस्वतियों को देखते वे एक आपात उचिस्तर की बैठक अपने सानिद्य में बुलाई थी जिसमें तमाम हमारे कडिनेट के सयोगी, सहित, सभी आतिकारी वर्ग, शिक्षा बिभाग और बिभिन दिसाओं से जुड़े सभी लोग उपस्तित थे और मैं आवारी हूँ अपने प्रधर्मत्र जी का जो लगातार और लगातार हमारे विद्यार्थियों की चिंता करते ह हैं, हमको अपना मार्व दर्शन लगातार देते हैं, उनी के निर्देश पर एक बहुती उच्छ स्तरी वैठक, आज हमारे देश के यसोची रक्षा मंती सिरी राजनात सिंग जी की अध्यक्षता में हुई, और जिसमें मेरे साथ केंदर के दो सयोगी, कैबिन मंती इसमती जी रानीची और सिरी प्रकार जावड़ करजी सहित, मेरे सायोगी मंती संजे दोत्यची वी ते हैं और देश के कई राजियों के मुख्य मंती, कई राजियों के rooftop Mon핑 मंती और सभी राजियों के शिक्षा मंती गंड Castle इसमती में हैं, विन्यदा मारा दनात चिल्देनात सिं एक जुट थे अपनी चात्रों के सुरक्षा और भवश्य को लेकर मुझे सबसे पहले तो इन सब का धन्यवाद देना है जो सारे शिक्षा व्यवस्था के लिए चात्रों की सुरक्षा और चात्रों के भवश्य की चिंता के दिश्चे केंद्र के साथ एक जुट हो करके और आज खाड़ी दिखाई दिये हैं मैं उन्हें सब के प्ति बहुत आबारी हूं बहुत सार्थक चर्चा आज रही है बहुत सार्थक चर्चा रही है बहुत महत्तो पूर्ण सुजाव सभी राज्यों से आई हैं और पिछले वर्स भी राज्यों ने आज एक जुट हो करके इस कोरोना काल के महा संकट में बहुत अच्छे तरीके से परदर्शन किया था और आज भी मेरे पिरे अच्छातों चात्रों से पूरी दुनिया इस कोरोना के महा संकट से जूज रहें और हम अच्छोते नहीं है ये चुनोती हमारे सामने है और मैं इस बात का भी गरव महसूस होता है कि हमारे अध्यापगण ने फ्रंट लेंड पर आ करके जिस तरीके से पूरी वर्ष में मेरे चात्रों को ऐसा महसूस नहीं होने दिया और साथ में नहीं जाने दिया ओन लैंड एजुकेशन यथा संभव वहां तक पहुंचे हैं जहां तक पहुंच सकते थे और पहुंच रहे हैं जो थोड़ा बहुत कमी है उसको भी धूर कर रहे हैं शायद ये दुनिया का पहला ऐसा उदारन होगा जब 25-30 करोर चात्रों को ओन लैंड पर और घरों को ही स् हपक्तों मिलकरों को इस ऐसे वक्त पर बहुत समालने के कोशिश की है और चात्रों ने भी जो साहस दिखाया है उच्जाह दिखाया है इसके लिए मैं उनका अभिणनदन करना चाहता हूं जू नेरे पीने इस मही तक वो अपने सुझा दे देंगे ताकि जल्दी से जल्दी हम इस अनिश्यत्ता को दूर कर सकेंगे. मुझे याद आता है कि जब हमने आपकी सेवेसे बोड की इंटर की परिक्षाओं को इस्थखित किया था तो हमने आपसे कहा था कि हम एक जून तक इन प्रस्तितियों का अंकलन करेंगे जो भी प्रस्तितियां होंगी वो आपकी सुरक्षा और आपका भविश्या मारे सामने दोनों चीजे हैं सुरक्षा पहले और उसके बाद आपका भविश्या इन दोनों को देख करके हम फिर एक जून को आगे का आपको अगरत कराएंगे जो भी प्रस्तितियां होंगी हमने यह भी कहा था कि जब भी हम इस बार की गोश्ना करेंगे तो कम से कम 15 दिन हम आपको देंगे ताकि आपके मन में अचानक नहों कि कप जिच्छों के गोश्ना हो और कफिर जो है आप संबलें तो मैं यह समझता हूं कि यह 25 मही तक सभी राजियों के जो जो राजा कुछ ही राजे हैं जिनोंने कहा है कि हमको थोड़ा सा और भी मौका दीजे हलांकि उनका भी स करो सकते हैं उनके लिए वो 25 माई तक उन राजियों के सुजाओ भी आजाएंगे और मैंने कहा है अपने अभीभाएववा कों से भीर आप से भीर अध्याबश कर्णू से सभीका यदी आपके भी सुजाओ हुंगे तो मेरे ट्वीटर पर आप अपने सीथे सीथे है कि एक जून एक जून से पहले और आप 25 माई के बाद हमारी कोशिश होगी कि हम आपको अबगत करा सकें मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं प्रधान मंति जी कि दुर्देश में आपकी सुरक्षा हमारे लिए पहली है और आपके जीवन और आपका भवश्या भी ह हमारे लिए महत्वपूर्ण है और इसलिए इन सब को ही ध्यान में रख करके जो जो भी प्रस्तियां भविश्य के लिए बनेंगी हम आपके साथ खड़े हैं आप निशिंद होकर के रहिए आप बीना तनाव में रहिए समय समय के साथ इन प्रस्तियों के साथ हमको जोशना है इसे में हमको रास्ते भी निकालने हैं हम आपका भविश्य हमने पिछले वर्ष भी हम दुनिया का वो सबसे बड़ा लोगतंतिक देश हैं जिसने अपने बच्चों का एक वर्ष खराब नहीं जाने दिया था और सवारी दुनियानी बात को देखा है और हमने आपके सु सुरक्षा आमारे पहली प्राधा मिकता है और इसलिए फिर में बर्वसा देलाना चाहता हूं कि आप बिल्कुल निशिंत रहिए और जो भी नड़ने होगा वो आपके हित्मे होगा आपके जीवन के सुरक्षा की दृष्टी से होगा और आपके भविश्य में आपके भव मैं आपकर करना चाहता हूं और आज में विशेश करके अपर देस के रक्षा मंत्रिजी यूंज गैंदर में बैष्टी अउby केइंद्र में कई बार विविहन्त्रायों के जिनोंने संभाली है और जो उत्तरप्र दिजि याद आता है क्योंको मैं उत्तरप्र देस में मंति राहूं वो ऐसे एतियासी खीक्षा मनतीु रहे मुख्य मनती तो थे ही आज उनके सानीतिया में पूरे देज का शिक्षा तंत्र ने पूरा बहुत देर थक विचार भी मर्शु किया है बहुत सार थक बहुत ही सार थक पूरा देज के शिक्षा सभी राजे एक जुट है मेरे जो सायोगी मंती आदर्णिया जावेट कर जी और आदर्णिया इसमित रानी जी को भी में हिर्दे के लिए राजी से धन्याबाद देना चाहता हूं मैं एक बार आपको शुक्त हमने देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद पूरी दुनिया इस कोरोना के महा संकट से जूज रही है और हम अच्छोते नहीं है यह चुनोती हमारे सामने है और मैं इस बात का भी गवर्व महसूस होता है कि हमारे अध्यापगणने फ्रंट लेंड पर आकर के जिस तरीके से पूरी वर्ष में मेरे चात्रों को ऐसा महसूस नहीं होने दिया और साथ में नहीं जाने दिया आउन लैंड एजूकेशन यथा संभव वहां तक पहुंचे हैं जहां तक पहुंच सकते थे और पहुंच रहे हैं जो थोड़ा बहुत कमी है उसको भी धूर कर रहे हैं शायद ये दुनिया का पहला ऐसा उधारन होगा जब 25-30 करोड चात्रों को ओन लैंड पर और घरों को ही स्कूल में तब्दील कर दिया गया होगा अभिभाव को मैं आपका अभिनंदन करता हूं आपने और अध्यापक्तों ने मिल करके चात्रों को इस ऐसे वक्त पर बहुत समालने की कोशिश की है और चात्रों ने भी जो साह पास दिखाया है उत्सा दिखाया है इसके लिए मैं उनका अभिनंदन करना चाहता हूं मेरे चात्रों जो आज बैठा कुई है उसमें कुछ राज्यों ने कुछ समय मांगा है और सुझाव देने के लिए और उनको कहा गया है कि 25 मही तक वो अपने सुझाव दे देंगे त जब हमने आपकी सीवेसे बोड की इंटर की परिक्षावम को इस्थगित किया था तो हमने आपसे कहा था कि हम एक जून तक इन प्रस्तित्यों का अंकलन करेंगे जो भी प्रस्तित्या होंगी वो आपकी सुरक्षा और आपका भविश्या मारे सामने दोनों चीजे हैं सुर कि जब भी हम इस बात की गोष्णा करेंगे तो कम से कम 15 दिन हम आपको देंगे ताय कि आपकी मन में अचानक नहों कि कप दिख्यों के गोष्णा हो और कफिर जो है आप संबल लें तो मैं यह समझता हूं कि यह 25 मही तक सभी राजों के जो जो राजा कुछी राजे हैं जि लेकि सुझाओ को सकते हैं उनके लिए वह परचीज मही तक उन राजियों के सुझाओ भी आ जाएंगे और मैंने कहा है आपने अभीभाव कों से भी का है आप से भी का है अध्यापक करनों से भी यदि आपके भी कोई सुझा होंगे तो मेरे ट्वीटर पर आप अपने होगी कि हम आपको अगवत करा सकें मैं आपको विश्वास दिलना चाहता हूं प्रधान मंति जी के नरुदेश में आपकी सुरक्षा हमारे लिए पहली है और आपके जीवन और आपका भावश्या भी हमारे लिए उतनी महत्वपूर्ण है और इसलिए इन सब को ही ध्यान म के जो जो भी प्रस्ति यान भाविश के लिए बनेंगी हम आपके साथ खड़े हैं आप ना तनाव में रहिए समय ढय के साथ इन प्रस्तित को सहा 심 ה습ना है इस्वें हम को रास्ते भी निकालने हैं हम आका भावस्या हमने पिसली वर्ष भी harmful दुनिया का वह सबसे बड़ा ल हमने आपके सुरक्षा हमारे ले हर हालत में आपके सुरक्षा हमारे पहली प्राध्म कता है और इसलिए फिर में बर्मसा दिलाना चाहता हूं कि आप बिल्कुल निशिंत रहिए और जो भी नड़ने होगा वो आपके हित्म होगा आपके जीवन के सुरक्षा की द्रिष्टी से होगा और आपके भविश्य में आपके भविश्य को ले करके होगा मैं एक बार फिर सभी अभी भावकों का आध्या पर गण का चात्र चात्र आओं आज में विशेष करके अपने देश के रक्षामंति जी जो केंद्र में कईबार जो उत्तरप्रदेश में याद आता है कि मैं पूरे देश का शिक्षामंति भी पूरा बहुत देर तक विचार मर्शी किया है, बहुत सार थक, बहुत ही सार थक, पूरा देज के सिख्षा सभी राजे एक जुट है, मुझे इस बाद को ले करके प्रसन्यता होती है, और मैं सभी राजियों को धन्याबाद भी देना चाहता हूं, और मेरे जो सायोगी मन्ती आदर्णिया जावेट कर जी और आदर्णिया इसमित रानी जी को भी में इदे की लिए राजी से धन्याबाद देना चाहता हूँ मैं एक बार आपको शुक्षा में देता हूँ